स्वागत है दोस्तों आप सभी का Medical Guruji के एक फ्रेश एपिसोड में। मेरा नाम है नीरव एंड आज की ये वीडियो में हम बात करने वाले हैं IABP machine के बारे में, intra aortic balloon pump machine के बारे में। ये मशीन क्या है, क्यों यूज़ होता है, सारी चीज़ें हम ये वीडियो में समझने वाले हैं। हो सके तो वीडियो को अंत तक ज़रूर से देखें। यहाँ पे मैं वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर आप Medical Guruji चैनल पे नए हो, वीडियो को पहली बार देख रहे हो, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखेगा, उसे प्रेस करके साथ में ही बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। वीक में सिर्फ तीन वीडियोस आते हैं, ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे। आज सैटरडे और सैटरडे वाला वीडियो आप देख रहे हो जो है IABP machine related. ऐसे ही videos every Tuesday, Thursday and मैं सैटरडे लेके आता हूँ। कोई भी अपडेट मिस ना करने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले। सबसे पहले ये मशीन है जिसे कहा जाता है IABP machine. तो ये मैं इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि ये मशीन कैसा दिखता है। अब उसके कुछ एक बेसिक पार्ट्स के बारे में बता दूँ। यहाँ पे नीचे बेस में एक बड़ी सी बैटरी होती है जिस पे मशीन चलता है। ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे कंट्रोल्स होते हैं और ये जो है वो डिस्प्ले है। यहाँ पे पीछे की ओर, यहाँ पे पीछे की ओर उसका हीलियम सिलेंडर रहता है जिस गैस का यहाँ पे यूज़ होता है। क्यों यूज़ होता है वो भी आपको मैं ये लाइव सेश-, ये सेशन में बताने वाला हूँ। हो सके तो सेशन को अंत तक ज़रूर से देखें। और यहाँ से केबल्स जो है कनेक्ट होता है ईसीजी के, और यहाँ पीछे से पंप जो पेशेंट के अंदर इंजेक्ट होता है वो कनेक्ट होता है। तो कुछ इस तरह का मशीन जो है वो देखने में होता है। अब ये बात है कि हम ये मशीन का यूज़ क्यों करते हैं। दोस्तों ये जो हमारा ह्यूमन हार्ट है, अब जब वहाँ पे हार्ट अटैक आता है तो आफ्टर प्रोसीजर भी ऐसा होता है कि हार्ट को प्रॉपरली ब्लड जो है वो नहीं मिलता है। अब वो कंडीशन में पेशेंट को ये मशीन कनेक्ट किया जाता है जिसका नाम है IABP machine, intra aortic blood pump. Basically क्या करता है कि जो आर्टरी ब्लड हार्ट को सप्लाई करती है, जो मेन आर्टरी है जिसे कहा जाता है अरोटा, अब वहाँ पे एक पंप डाला जाता है। अब क्वेश्चन आएगा कि पंप ह्यूमन में कहाँ से डाला जाता है। तो यहाँ पे अगर मैं फिगर ड्रॉ करूँ तो यहाँ पैरों में से एक कैथेटर गाइड वायर की मदद से इंजेक्ट किया जाता है जो जाता है एरोटा तक। और ये पंप क्या करता है, इन्फ्लेट डिफ्लेट। तो ये मान लीजिए आर्टरी है, एरोटा है, यहाँ पे ये पंप आएगा, कुछ इस तरह का पंप रहेगा, ये इन्फ्लेट करेगा तो ये इस तरफ जाएगा, ये इस तरफ जाएगा, ये डिफ्लेट करेगा तो ये वापस से यहाँ आएगा, वापस से यहाँ आएगा। तो जब हार्ट से ब्लड बाहर निकलता है पंप होके तो ये होता है डिफ्लेट। डिफ्लेट होने की वजह से क्या होगा, ब्लड प्रॉपरली पूरे ऑर्गन्स तक जा पाएगा, यहाँ से हर एक जगह पे ब्लड का सर्कुलेशन होगा। और ये इन्फ्लेट होगा यानी कि ये फैलेगा जब हार्ट रिलैक्स कंडीशन में है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट में ब्लड जो है वो यहाँ से हार्ट के अंदर जाए ताकि उतना ही ब्लड वापस पंप हो पाए। एक और बार क्लियर करता हूँ, वो इन्फ्लेट होगा जब हार्ट रिलैक्स कंडीशन में है, राइट, एंड जब वहाँ से ब्लड पंप होगा तब वो डिफ्लेट होगा ताकि ब्लड जो है वो प्रॉपरली बॉडी के सारे ऑर्गन्स तक पहुँच पाए। ये कंटिन्यू रहता है जब तक पेशेंट की कंडीशन जो है वो नॉर्मल नहीं हो जाती है। मोस्ट ऑफ the time ये मशीन आफ्टर बाईपास यूज़ होता है, वो डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन पे। सेम एज आफ्टर एंजियोप्लास्टी भी ये मशीन का यूज़ होता है, डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन क्या है। अब यहाँ पे ये मशीन जैसे कि आपको पता है कि इन्फ्लेट करता है, डिफ्लेट करता है, तो अब वो एग्जैक्टली क्या होता है वो हम समझेंगे। तो यहाँ पे ये मशीन ड्रॉ किया हुआ है, यहाँ से एक कैथेटर जो है वो पेशेंट के अंदर इंजेक्ट किया जाता है, राइट। तो यहाँ से पैरों में से ये गया यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे पीछे जैसे कि मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि यहाँ पे हीलियम सिलेंडर रहता है, तो यहाँ पे बेसिकली हीलियम गैस का यूज़ होता है। अब हीलियम गैस यूज़ होने के काफ़ी सारे रीजंस हैं, लेकिन हम एक कॉमन रीज़न पे फोकस करेंगे, वो ये है कि इनकेस जो है वो बलून वहाँ पे जो यूज़ होता है अगर वो लीक भी कर जाता है तो हीलियम एक ऐसा गैस है जिससे बॉडी को कोई भी नुकसान होगा नहीं, इसलिए यहाँ पे हीलियम गैस का यूज़ होता है। और ये बहुत ही ठंडा गैस भी है तो वो भी पेशेंट को दिक्कत नहीं होती है। तो यहाँ पे हीलियम गैस इन्फ्लेट होगा, वापस से आके डिफ्लेट हो जाएगा, इन्फ्लेट होगा, डिफ्लेट होगा, तो यहाँ से इन्फ्लेट होगा, यहीं से डिफ्लेट होगा, यहीं से इन्फ्लेट होगा, यहीं से डिफ्लेट होगा, ये प्रोसेस चलती रहेगी। अब यहाँ पे एक समझने वाली चीज़ ये है कि मशीन को कैसे पता चलेगा कि कब इन्फ्लेट करना है, कब डिफ्लेट करना है, इन द सेंस कब उसको आ, फैलना है और कब उसको सिकुड़ना है, वो मशीन को कैसे पता चलेगा। तो अगर आपने यहाँ पे फोकस किया होगा तो आपको पता होगा कि मैंने यहाँ पे बताया था कि ये जो पॉइंट है यहाँ से ईसीजी मशीन, ईसीजी का केबल जो होता है वो कनेक्ट किया जाता है पेशेंट में। तो यहाँ से ईसीजी होगा वो पेशेंट को बेसिकली कनेक्ट किया जाएगा और उसी की वजह से मशीन में जो है वो ईसीजी आता रहेगा और मशीन को पता चलता रहेगा ईसीजी सिग्नल को देख के कि अब उसे इन्फ्लेट होना है, अब उसे डिफ्लेट होना है। इस तरह से ईसीजी की मदद से ये प्रोसेस को कंप्लीट किया जाता है। मोस्ट ऑफ द टाइम ये जो मशीन अटैच किया जाता है पेशेंट को वो आफ्टर सर्जरी जब पेशेंट कॉन्शियस नहीं होता है उसी टाइम पे हो जाती है, लेकिन अगर ऐसी सिचुएशन है कि बाद में ये इंजेक्ट किया जाता है तो पेशेंट को ऐसी मेडिसिन दी जाती है जिससे वो काम रह सके और ये प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो सके। तो कुछ इस तरह से IABP machine जो है वो काम करता है। आशा रखता हूँ कि आपको मैंने IABP machine कैसे काम करता है वो ठीक से समझाया है। अभी भी अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए, मैं वहाँ पे आपसे बात करूँगा, आपकी सारी क्वेरीज, सारे डाउट्स मैं वहाँ पे सॉल्व करूँगा। तो बस ये वीडियो में इतना ही। आशा रखता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है लाइक ज़रूर से करो, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। अगेन अगर आप नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करो, साथ ही दबाओ बेल आइकन को ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। Every Tuesday, every Thursday and every Saturday मैं ऐसे वीडियोस के साथ आता हूँ। और आज है सैटरडे और आपने सीखा है कि IABP machine क्या है एंड कैसे काम करता है। ट्यूसडे को और नई चीज़ सीखने के लिए मिस ना करो, इसलिए अभी से ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो। ऐसे ही फ्रेश कंटेंट के साथ जल्दी से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।